Hello everyone, welcome back to my YouTube channel nursing notes. और आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम Gnm 3rd Year के कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग जो सेकंड पेपर है उसके बारे में। ठीक है, ये मॉडल क्वेश्चन पेपर सेकंड है। फर्स्ट वाला यदि आपने नहीं देखा है तो वो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप उसको देख सकते हैं। और मिडवाइफरी एंड गायनेकोलॉजी जो सब्जेक्ट है उसके important questions G N M third year के लिए वो भी नीचे दे रखे हैं लिंक, वहाँ से जाके आप उसको देख सकते हैं। इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो होता है हमारे तीन घंटे का, और टोटल मार्क्स होते हैं इसके सेवेंटी फाइव। ठीक है, इसके अंदर सिर्फ हम क्वेश्चंस पेपर के बारे में बात करेंगे। जो आपको इसके आंसर की चाहिए तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से जाके आप उसको देख सकते हो। ठीक है, सबसे पहला सेक्शन ए। सेक्शन ए में क्या होता है, हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और जो शॉर्ट्स क्वेश्चन होते हैं एक एक नंबर के वो होते हैं। ठीक है, सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है सेलेक्ट the right answer. ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है specialised health care service are available at. Specialised जो हेल्थ केयर सर्विस है वो कहाँ पे अवेलेबल होती है हमारी? तो सबसे पहला option A village level, option B sub centre level, option C P H C यानी primary health centre and D community health centre. तो हमारा करेक्ट आंसर है option D community health centre पे। ठीक है, इसके बाद कोरोना is, corona क्या है, एक कौन सी डिजीज है? Option A pandemic, option B epidemic, option C A and both and option D none. तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए पेंडेमिक। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा urban sub centre stabilised at. Urban जो सब सेंटर होता है वो कौन सी पॉपुले कितनी पॉपुलेशन पे होता है? तो ऑप्शन ए तीन हज़ार पॉपुलेशन पे, ऑप्शन बी आठ हज़ार पॉपुलेशन पे, ऑप्शन सी पाँच हज़ार पॉपुलेशन पे या ऑप्शन डी दस हज़ार पॉपुलेशन पे। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी पाँच हज़ार पॉपुलेशन पे। तो इस तरीके से आपको आंसर देने हैं एक एक, तो आपको एक एक नंबर मिलेगा। ठीक है, सेक्शन ए के अंदर। अब filling filling in the blanks की बात करें तो क्वेश्चन हमारा बनता है rural community health centre establish. जो रूरल कम्युनिटी हेल्थ सेंटर है कितनी पॉपुलेशन पे बनता है? ठीक है, तो अस्सी हज़ार पॉपुलेशन पर बनता है। ठीक है, अब second question in charge of sub centre. In charge कौन होता है सब सेंटर का, उसके बारे में आपको लिखना है। Full form of UNICEF, UNICEF की फुल फॉर्म आपको लिखनी है, United National International Child Emergency Fund. ठीक है, इस तरीके से फुल फॉर्म होती है। Indian Red Cross Society establish in, कौन सी सन में Indian Red Cross Society establish हुई थी? ठीक है, वो आपको इधर मेंशन करना है। तो इस तरीके से आपको एक एक नंबर मिलेंगे। इस तरीके से आपको चार नंबर बनते हैं सेकंड क्वेश्चन में। ठीक है, तो सेक्शन ए के अंदर आपको टोटल पंद्रह नंबर मिलेंगे।
अब क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा ट्रू एंड फॉल्स, ठीक है। आशा मीन्स क्या ये एक्रीडेटेड सोशल हेल्थ एक्टिविटी होता है? रॉन्ग, ठीक है। तो इस तरीके से आपको एक एक आंसर देना है। W H O headquarter situated in New York, ठीक है, न्यूयॉर्क के अंदर हेडक्वार्टर होता है डब्ल्यू एच ओ का, तो ये भी गलत है, ठीक है, जेनेवा में होता है। इसके बाद B C G vaccine is given to protect T B, yes. और Lippes loop is an intrauterine contraceptive device, ये भी राइट है या रॉन्ग आपको लिखना है। तो इस तरीके से आपको प्रत्येक क्वेश्चन के आपको एक एक नंबर मिलेंगे। अब मैच the followings, ठीक है। फर्स्ट दिसंबर तो क्या होता है इसके अंदर? एड्स डे, ठीक है। इसके बाद कोल्ड चेन, कोल्ड चेन किसके रिलेटेड है? तो वैक्सीन के रिलेटेड है। इसके बाद स्कूल हेल्थ, स्कूल हेल्थ किस लिए ऑर्गेनाइज किया गया था? तो वो है मिड डे मील के लिए। इसके बाद ग्रीन रिबन, ग्रीन रिबन जो होता है, इसके बाद रेड रिबन होता है, रेड रिबन हमारी एड्स के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। और पिंक जो रिबन होता है वो होता है हमारे ब्रेस्ट कैंसर के लिए, और जो ग्रीन रिबन होता है वो होता है मेंटल हेल्थ के लिए। तो ये हमारा मैच the following था। अब सेक्शन बी, सेक्शन बी के अंदर क्या है? Attempt any five questions, each questions carry six mark, ठीक है। कोई भी कोई पांच क्वेश्चंस आपको हल करने और प्रत्येक के आपको छः अंक मिलेंगे। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है what is W H O, ठीक है, और what are the function of W H O, W H O क्या और उसके फंक्शंस क्या है आपको लिखना है, तो इसके आपको सिक्स मार्क्स मिलेंगे। सेकंड क्वेश्चन छठा हमारा, schedule the latest universal immunization schedule, जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल है वो आपको बनाना है, उसके आपको सिक्स मार्क्स मिलेंगे। इसके बाद question number seven, write in short about health policy, health policy इसके अंदर लिखनी है आपको, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठवां, name the health committees in India, health committees कौन कौन सी आपको पता ही है, वो आपको लिखनी है नाम उनके, और explain briefly the Bohra community, और बोहरे कम्युनिटी के बारे में आपको लिखना है, तो इसके भी आपको सिक्स मार्क्स मिलेंगे। और question number nine, explain vital statistics, vital statistics के बारे में आपको पूरा कंप्लीट लिखना है, ठीक है, तो इसके आपको सिक्स मार्क्स मिलेंगे। अब क्वेश्चन नंबर टेंथ हमारा, what do you means by following, इनमें से आपको सबके आंसर आपको लिखने हैं, ठीक है। पर क्वेश्चन के मतलब ऑप्शन के अब एक एक नंबर आपको मिलेंगे, टोटल हमारे हो जाएंगे सिक्स मार्क्स, सिक्स मार्क्स आपको मिलेंगे इसके अंदर। जैसे कि आशा जो होती है ए, उसके बारे में आपको लिखना है, इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के बारे में लिखना है, इंट्रा यूटेराइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस के बारे में लिखना है, ठीक है, हेल्थ एजुकेशन के बारे में लिखना है, और गेस्टेटिक नर्सिंग के बारे में लिखना है, और कम्युनिकेबल डिजीज़ के बारे में आपको लिखना है। तो इसके हमारे आपका सिक्स नंबर मिलेगा, ठीक है।
इस तरीके से आपका सेक्शन ए के अंदर पंद्रह मार्क्स, सेक्शन बी के अंदर तीस मार्क्स और सेक्शन सी के अंदर आपको तीस मार्क्स मिलेंगे। तो आपका टोटल हो जाएगा सेवेंटी फाइव मार्क्स। ठीक है, टोटल सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका क्वेश्चन बनेगा। इसके बाद सेक्शन सी, इसके अंदर attempt any two questions, each questions carry fifteen marks, मतलब प्रत्येक मार्क क्वेश्चंस का आपको पंद्रह नंबर मिलेगा। इसके अंदर आपको सिर्फ दो ही क्वेश्चंस करने हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है what is school health service. School health service क्या है? List the objectives of school health service, discuss the role of nurse in school health service. ये आपके बाद आपको इसका लिखना है। ठीक है, इसके अंदर आपको पंद्रह नंबर मिलेंगे, यानी कि पाँच नंबर इसके, पाँच नंबर ऑब्जेक्टिव्स के और पाँच नंबर रोल ऑफ नर्स के। इस तरीके से आपको पाँच पाँच नंबर मिलेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारहवां हमारा, list the various national health problems in India, explain the role of nurse in India prevention of nutritional problems. Health problems कौन कौन सी है, ठीक है, नेशनल हेल्थ प्रॉब्लम इंडिया के अंदर, उसके बारे में आपको लिखना है लिस्ट, और रोल क्या है न्यूट्रिशन प्रॉब्लम्स को प्रिवेंट करने का नर्स का। ठीक है, तो इसका भी आपको पंद्रह मार्क्स मिलेगा। अब क्वेश्चन नंबर तेरहवा, define health for all by two thousand A D, list the goal of the health for all, discuss the role of nurse in the primary health centre. Health for all by two thousand आपको इसके इसके बारे में लिखना है आपको। ठीक है, हेल्थ पॉलिसी के अंदर आता है ये, उसके बारे में आपको कंप्लीटली लिखना है और role of nurse primary health centre पे लिखना है। ठीक है, इसका आपको पंद्रह नंबर मिलेगा। तो इस तरीके से हमारा क्या है, कम्युनिटी हेल्थ जो नर्सिंग सब्जेक्ट है उसका क्वेश्चन पेपर बनता है। और भी इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो भी वीडियो हम नेक्स्ट वीडियो में हम ले आएंगे। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.